नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग दोस्तों आज का जो वीडियो है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से डोर और बिंडो लगाते हैं कई लोगों ने मुझे बोला सर रूल के अकॉर्डिंग बताईए किस तरीके से डोर और बिंडो लगाते हैं क्योंकि उनको को पता तो है कि door विंडू ऐसे place कर लेते हैं circle बना के एकlight किसके कर दिया पर क्या वह सही होता है या exact size क्या होता है डूर का यह साइज क्या होता है पिंडाओ का यह हम लोग इस वीडियों में डेखने जा रहे हैं तोउस्टो साथ ही साथ हम लोग देखेंगे इसमे section好啦 elevation कि section किस तरह से बनाते हो और elevation किस तरह से बनाते हैं, तो आज के लिडियो थोड़ी से लंबी होने वाली है तो please bored मत होईएगा, क्योंकि देखिए आगी क्या होता है जब कोई बड़ा topic और knowledgeable topic होगा तो बड़ा topic जाता है तो please इसको last तक देखिएगा जो भी हमारे daily user है आप सब के demand था इसलिए मैंने section और elevation और door और window इस वीडियो में पूरा का पूरा समझाया हुआ है और कैसा लगाईए अगर आपने इसमें 100 likes दिये तो मैं इसके बाद इसमें beam detailing, column detailing और slab detailing और footing detailing का भी वीडियो त्यार करूँगा दोस्तो लास्ट वीडियो हमने देखा था कि किस तरह से इस plan का यहां पर column layout कैसे बनाते हैं अगर नहीं देखना है तो आप प्लीज पार्टू देख लिएगा पार्टू में आपको मिल जाएगा कि किस तरीके से layout plan बनाते हैं आज का जो वीडियो वीडियो पूरा का पूरा डोर और बिंडो और सेक्षिन ऐलेशन वेसे हैं तो इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको क्यों कि देखें डोर बिंडो तो सभी लोग लगाते हैं बट क्या आपको इस टेंडर साइज आप डोर और बिंडो पता है क्या तो हम उसी चीज़ पर बात करने वाल हैं कि वाट अर्डे साइज आप दोर एंड विंडो तो मेरे पास कुछी स्टेंडर साइज है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बेड्रूम का साइज 3.3 feet 3 inches and 7 feet height बात्रूम is 2 feet 6 inches and 7 feet height किछन is 3 feet and 7 feet height मैं दोर is 3 feet 6 inches height and sorry 7 feet height and like sometimes we'll take the 3 feet 9 inches also and 7 feet height the toilet room is 2.1 means 2 feet 1 inches and 7 feet and varanda like 2 feet 1 inches into 7 feet 2 feet 6 inches into 7 feet sliding door maximum 5 feet into 5 feet into 6.6 feet or means 6 feet 6 inches and this one and this 7 feet and sometimes height is 6 feet by 6 inches these are the standard size of rooms like doors and like this is the standard size of window आप आप दियान से देख लिजे आप चाहें इसका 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 बेड्रूम बेड्रूम साइज इस 4 feet into 4 feet 6 inches 4 feet and 5 feet into 5 feet 4 feet into 6 inches and 6 feet into 6 4 feet into 6 inches हमारे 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 हैं में हैं माक्सिम्ट इसका इसका है जो हाइड होता है यह होता है यह होता है ना 6 int इसका रहता है जाती अलगस लाइन वह 6 inches कि राती तो 7 feet and 4.7 तो मेंस ऐसां आपकरा पास साइज रहेगा जो फोर सिस्टार्ट होगा और सेवben कुल के लिए शुटार्ट होगा और कहां तक आयेगा फॉर तक आयगा ठीफियरगा और उसके बाद लाइक के फिर्पेट इस इचेग्ड लेकर ङॉद्टिंड रहेगा इस बात्रूम का मैकसिम रहेगा किना रहेगा टू रहेगा एकचुले इस इज़े इस वेंटिलेशन रखो के नहीं तो यहां पर इन्हीं स्टेंडर्स को लेते हुए हम लोग एक पटा फट तेयार करते हैं डोर और विंडो तरीकिस त्यार खर नहीं आपको जो मेन रूम में उसके लिए है 3 feet 6 inches और जो छोटे वाले रूम में 3 feet 3 inches चोटे में अंदर के रूम में और यहां पर देख सकते हैं कीचन का क्या साइज है कीचन का साइज रहा है 3 feet into 7 feet कि Kam There a बाथ रूम अभी लगाये नहीं हमने हम हम यह बात especial लगाने वाले में पलान में और पातरूम के लिए टूपीट इति सिक्ष ईंच कि बादरूम का है कि कि चल्ड का है कि इस तरह करें कि इसको इस तरह से त्यार कर देजिए कि इस तरह से कि इसको और फिर सबको ट्रिम राइट क्लिक कर देजिए कि अप्सेट कि दो इंच का ओप्सेट कर देजिएगा इनको क्या बलते को डूर बनता तो उपनिंग के पास तू इंचेस का ऊपनिंग्स राता है कि इंटरेस्ट रहेगा तो टू इंचेस हम इधर कर देंगे ओके तो अभी आम लोग इधर बनाके लोग रख लेते हैं कई जोगा पर यह योज में आजागा इस तरह के समस्पोर्ट्रिम कर देंगे जितनी एक्स्ट्रा लाइंस होंगी इस तरह से बनाने है अब इसके साथ इसके साथ एक बिंटो त्यार कर लेते यह बिंटो चलिए डारेक्टी त्यार कर देंगे त्रे अब दोर की बात करते हैं सबसे पहले हैंसे दोर को स्ट्रेट करने के बाद कि यहां से कॉपी कमाने लेजिए यह सबसे बड़ा बाला डौर रहाए थी और तो इसको इसके लिए सबसे चाहिए यहां से करिए और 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 अधो को आफ कर देजाए और यहां पर करिए और कई लोगों के दिमाग में कुश्चिन आएगा कि सर यहां से कितना डिस्टेंश चाहिए तो दोस्तों यहां से मिनियूम आधा मेटर का आपको dax देना चीमिंस 500 mm का दिस्टेंस देना चाहिए वाल से यहां तक का एक standard में लब करता है जो की earthquake की अच्छा होता है क्या करो इस तरीक आप देले तो ठीक है तो कूं 500 अमकर यहां पर को ilo स्भी कमें यहां पर स्धेंग कर दिए हमारा निएर बवाबल एक फिट होगा का तो अन्दर छिए मिलोगा है कि मिलैं अमने इस त्रेभाएं से उड़ लगा दिया और डुम लगाने के बद यहां पर गाना हिए बिंड़ो लगा इसको मैं रोटेट कर दिया अब यह तो इसको घुमाएं यह तो डारेट इसको प्लेस करिए यहां से कि अब इसको यहां से उठाई और यहां से कॉपी करिए और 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 तो को अफ करिए इसको डिलिर करिए आप से टू इंचिस तो हमें यहां पर बनाना भी पड़ सकता है एक इस्टेंडर बना लीजिए अगर जरूद पड़े तो आप इसको सीख लीजिए कि कैसे करना है वस्टेट इस तरज में क्लिक कर दिया अब देए कुछ लोग क्या करते हैं क्या बोलते हैं डोर को मेडल से पास करते हैं वह भी गलत नहीं है ठीक है कुल मिला कि डोर का डोर लगाने का सिर्फ और सिर्फ मतलब इतना होता है कि यहां पर डोर है ऐसा हमें इंडिकेट होना चाहिए और यह हमारे एक वेडरूम है तो इस वेडरूम के लिए हम इधर से अगर आगा इसको गुरूप कर सकते हैं तो ब्लाग भी आ Hersa कौशिओ से ब्लोग काफी है तक इसो में वचे ब्लोग बना के भी करते हैं वह इसको हमने तो सबढ़ा करने करने का Do तेकि अज़े सेलेट होता सबसेलेट होता है आप बस ऐसे करिए और यहां पर इस तरह से ने पर्फेक्ट लाना दिया और फिर इसको सेलेट करिए और सेलेट करने के बाद कॉपी कमांड यहां पर फिर करके डिलेट करिए और इसको सेलेट करिए और सेट टू इंजिस को अभी पर्फेक्टिन में लागा तो आप पर्फेट करने को सेलेट करिए इसको कि अगे ट्रिम ड्राइट क्लिक है अब ने इस तरीके से प्रापर इस पर भी डोल लगा दिया अब क्या कर सकते हैं तो या तो इसको ही यहां लगा दिया इसको अरेंज करें करना हम इसको डारेट ऐसे करें और यहां से मिर्यर कमांड ले इसको इसको सेलेट करने हम लोग अगर इसको यहां से मूब कर लें कि अगर इस तरह से दर भी डोल लगा दिया और एक डोर इसर विवा देखिए अभी मेरे से गलती क्या हुई है तब आ है कि दोर का ड्रेक्सिन हो इधर होना चाहिए तो हमने गलत किया है तो यह स्टेफ को क्या MBA जाना पड़ा और बैक जाना पड़ा को यह सेलेट करना है कि राप हुए यह बहुत इंपोर्टेंटे है कि आप अधोर को कि इधर ओपेंट करें को सबको सेलेट कर लेजिए और यहां पर इस तरह स्मोब कर देजिए अगर आप इसको ऐसे भी कर देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो आप ऐसे सभी करने तो भी और नौट लगा दीए अब बचा एक और रूम दों ये रख मैं और इसका भी डारेक्शन हम लोग स्थेम रख सकते हैं तो इसको सिधे कॉंपी करके यहां पर लगा सकते हैं तो इसको हम लोग सेलेट करें और इसको कॉंपी कमांड लें यहां से कि यह हो गया अब लगा अब लगा दिया है आप हमारा जो दूसरा इस्टेफ हुए है यहां पर बातरूम बनाना फिर इसकों लगाना तो बातरूम हम लोग क्या करने वालें यहां यहां से फाइफीट पर बात्रूम लेने वालों में तो आप चाहें तो यहां से डब लाइन क्रमान लीजे और यहां से और उस्फों ले लिए अच्छी थोड़ा बात्रूम रहागा तो अच्छा रहेगा शेवन पीट अमने अपने लिया इसको अप्शेट करा दिया आप सो इसले में 4 इंचेस का कर दिया 4 या 4.5 इंचेस जो भी आपका इस्टेंडर ब्रिक का ओस्ट कर दिए अब इसमें लोग 2.5 का डूर लगाएंगे तो 2.5 का यह सबसे चोटा वाला डूर है इसको यहां से कॉपी करिए पहले उसके पास लेके चलिए यहां पर यह और इसको और रोटेट कर दिए यहां से रोटेट कमांड लिया और फिर इसको मिर्यर कमांड और यहां से इसको मूव कमांड लिजिए और मूव कमांड लेके जस्ट क्लिक करिए यह देकर लगा देने हैं और फिर इसके बाद प्रिम राइट क्लिक सेम तिंग यहां सेलेट करिए तो बस यहां सेलेट करिए इसको सेलेट किया मेर्यर कमांड अब कुछ लोग के दिमाग में चल ला होगा सर आपने यहां पे लेयर गलत कर जिया वाल का अंजित उसके लिए भी प्राप्स बहुत अच्छा कमांड में आपको बताना चाहता हूं मैंच प्रॉपर्टी लेने के बाद इस पर क्लिक करने के बाद इस पर क्लिक कर कुछ नहीं करने मैं ऐस पर क्लिक करते हैं तो यहां पे यहां पर बिंडू लगाने के लिए मैंने आपको बिंडू वाली सीरीज आपको दिखाए थी के स्टेंडर से बनाएंगे तो आपको मजाएगा तो यहां पर फीट से स्टार्ट हुआ है और फाइप फेट तक तो कैसे यूज करना है सबसे अच्छा जो हम लोग यह होता है यहाप एक लाइन कीजिए इस तरीके से और लाइन के बाद सारी स्ट्रेट नहीं है क्योंकि और तो नहीं है सो फ्लीज और तो उनको लेज़े ओप सेट अब देखिए ओप सेट फोर इंजिस का मलव चली फाइफ फीट का लगाना है तो टू पाइंट फीट इधर कर दीजे और टू पाइंट फाइफ इधर क्यों करना है ऐसे अब देखिए आपके साथ एक प्रॉल्म क्या होती है आप लोग क्या करते हो बिंडो को बस यहां से क्लिक करके ऐसे कर देते हो तो प्लिच के और इसना मत करिएगा इसके साथ इसमें select करके इसको offset करिएगा एक इंच उपर के और एक इंच निचे के होगा इस तरह से एक इंच थोड़ा से जादा हो गया जादा क्यों हो गया क्योंकि 4.5 का है यह 9 इंच के लिए एक इंच लेते हैं तो आप इसको दोनों को delete कर देज़ेगा आप सेट 0.5 अपर एंच 0.5 इस तरह से और यह राइट वे है किसी भी बिंडो के सिंबल के लिए okay now the same thing here also line offset is one minute two feet clear sorry two two feet connect one line from here to here no no same thing you can do here also अभी इनर है तो इसे four feet देके पिटेड़ा हो गया क्योंकि अर्थ आपने अर्थ वांता कर दो आप आप इसको रिमूओ कर सकते हैं इसके जूरत नहीं नहीं कि इस तुरी विंडों से लगा दिए और एक विंडोण हम लोग यहां है और नहीं रखने है ताप यहां रखिए और यहां रखिए ऐसे कर सकते हैं यहां से विंडोव लिए select किया offset to fit 2 फब प्रश्क्र माल मेडे ङसान पूल गैcción 2 फ्योगे य सुच्र फ़ शॉड़ करके is this another now the same thing you can do here also otherwise you can do copy and just take from here otherwise you can make here also let it easy for you because other others link our gate either the line aakadhi hongi if it काहा पराखना है okay तो इस बस्ट वे कि इस तो लाग इस okay little like this one now after this select this one and 0.5 अब इसके बाद अगर हमको इसका अगर किसी ने बोला किसार इसका एलुवेशन बना के बताईए कि एलुवेशन कैसे बने राटिक है एलुवेशन है बहुत इजी होता है एलुवेशन कुछ भी नहीं है इलुवेशन मिन्स आपको सामने से दिखे क्या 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 that is only elevation okay मैं आपको एक चीछ क्लियर करना चाहूंगा this is just like a parapet wall तो यह कुछ है और राइट क्लिक किया और यहां पर हमने वर्टिकल लाइंगे अब इससे क्या होगा इससे हम लोग देखेंगे कि बाहर हमको क्या-क्या दिखने वाला है वह वह चीज़े हम यहां पर शो कर लेंगे ठीक है तो इसकी shortcut की excellent होती है अब बाहर से आपको यह वाल दिखेगी हंदी दिखेगी अंदर की नहीं दिखेगी क्योंकि यह पैरापीट वाल है तो यह थ्रीफिट आपको यह वाली नवस की नहीं दिखेगी सीधे इसके साथ मिली हुई रहेगी आपको सिर्फ यह दिखेगा यह दिखेगा यह दिखेगा यह दिखेगा और यह भी दिखेगा क्योंकि टू इंचिस का उसमें अलिविशन दिखाना पड़ेगा अदर्वाइस डारेक्ट भी आप उसमें कर सकते हैं और यह आउटर वाल दिखेगी इनर वाल नहीं दिखेगी और इसका आउटर दिखेगा कि यह दिखेगा कि यह दिखे गा कि एगा इदी क्यों कि की मिक्स गाने इस वॉल के साहर्ट और इसा पनी है कि और लेटियां यहां से तु इंच अंदर के लेने वाद है घर इस तरीके से जो जो चीज़े सामने से दिखे साथ की लाइन किसे लेजिए इसके बाद यहां से लाइन एक कमांड किजिए और फिर कि रिम कमांड राइट क्लिक अब इसको select करिए offset यहां से करिए offset किया हमने देखिए इसमें अब यह क्या है यह आपका क्या है यह आपका क्या है प्लिंथ लेवल ठीक है और उसकी अब दिस्टेंस अब कितने हो की 1 फीट 6 इंचेस ठीक है यह इपेंड करता है साइड कंडिशन पर फोस्तेंदर होता है किना होता है 1 फीट 6 इंचेस ठीक है तो GL2 PL हमारा क्या आ गया 1 फीट 6 इंचेस नौ आप्टर दिस अब इस सेलेक्ट इस वन और फिट रहेगा प्यदाइट वाल जो कि रहेगा 3 फ Stephen कि यहाँ का पूरा का पूरा टारफेट है right और इसके बाद इसमें डॉर बिंदो युल भी रहेगा तो हम इसए आपको बताता हूं कैसे हैं इसको क्लेट करें इसको डिलेट कुरे KT ठीक है और अब इसको डिलेट करने के बाद यहां पर आपके पास सबसे पहला क्या है यहां पर विंडो के लिए आप यहां पर क्या किजिए एक लाइन कीजिए सेलेट करिए इस लाइन को ऑफसेट करिएगा इसको सिल हाइट पहुंचाएगा थ्री फिट और उसके बाद यहां से उपर की ओड़ जाएगा फोर फिट ठीक है यह हमारा क्या हो गया एक विंडो त्यार हो गया और इसके पर एक रेक्टेंगल कीजिएग इसमें डिजैन से लोग बाद में करेंगे विंडो की इसके क्लियर कर लिजे कि हमारे विंडो है यह हमारा डूर है तो दूर के लिए हमने क्या किया यहां से लिए इस लाइन को उपर क्यों चले गए शेवन फिट तरह से विट हमारा यहां गया कि यहां से लेके यहां तक और फिर से लाइन ओको एक्ट्राइड को डिलेट करते हैं ठीक है यह हमारी वाल लहेगी और यह भी वाल लहेगी और यह हमारा क्या है विंडों है तो विंडों के लिए क्या करना है यहां से लेकिए यहां तक लाइन कीजिए और इसको ऊपर की ओर थ्री फिट आने दीजिए और फिर इसके बाद इसको भी फूर फिट का अफसेट कर दीजिए और यह तरह से और रक्टेंगल क्माड लेजिए जो बैसे मैं उनको एक अब कमाड बताऊंगा यह दिलेड हो जाएगा और इस तरह से अमने लब लबक सारी चीजों को cover कर दिया हाँ cover हो गया और इसके बाद यहां से हमने इसको डिलीट कर दिया इसको तो इस तरह से हमने क्या किया कि में जितने भी हमारे एलिविशन थे हमने बना लिया अब इसके बाद आपका नमबर आता है कि आप कितना इसको decorate पाट हो गया एलेविशन कितना भी सजा सकते हैं लेकिन सेक्षिन के साथ ऐसा नहीं होता है सेक्षिन में आपको जो है वही दिखाना पड़ेगा तो आप अपना टाइम लेके बैठ जाहिए और बैठ कर सोचिए कि क्या-क्या दिखा सकते इसमें जितनी डिटिलिंग कर यहाद कुछ लोग क्या करते हैं इसको भी जिसने सेलेट किया एसको 3 इंचेस तू इंचेस तू इंचेस ऐसे करके और यहाँ पेक सर्केल बना लेते हैं कि टू-पॉइंट सर्किल यहां से टू-पॉइंट सर्किल ले लिया फॉस्ट सेकेंड यह कुछ करने रिस्ट डेकुरेट करने की कोशिश करें आ ऐसा कि इस तरह तो हमने क्या किया इसको इस तरह से बना दिया और हमें संसेट में अगया हम कोछ संसेट में बहुंद कर सकते हैं कैसा डियान कर सकते हो कि संसेट में देखेंड आपको डिजाइन करका ना है अगर से तो अब हमको design करना है तो हम लोग यहां से चले के हमाल लेजें और यहां से चले के हमाल लेजें थ्री ठीक है और उपर क्यों चले गवे थ्री हुआ कि अध्री थ्री थ्री और यहां से जले के है वन पॉइंट फाइब फेट इसके टेंजन इसको लिया और इसके टेंजन को मिला दिया इस तरह से और फिर ट्रिम कमांड राइट क्लिक इसको ट्रिम अब ऐसा बना सकते हैं और भी अगर रेकुलेशन करना है कोई प्रॉलम नहीं आप कर सकते हो जैसे कि हम क्या कर सकते हैं कि इसको सेलेट करके आपसेट ले लिए इसका टू इंच इसका इस तरह से आपसेट ले लिया अब अगर आपका डोर दो पार्ट में डिवाइड है तो इसको यहांसे एक इदर की और और एक इदर की और करते हैं इसको हमने डिलेट करते हैं फिद्न करो सकतें फنस्ट केंद्फ एसको ठिक कर देजेगा कि छिला कि यहां पर कंप्लीट बना नहीं पाएगा तो इस तरीके के डिस्टेंस छोड़ देगा आपके साथ तो अच्छा है कि इसको मत लीजे ठीक है और इसके साथ ही साथ इसमें अभी हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें हम लोग हैचिंग डाल सकते हैं लेकिन अभी मैं बस इतना ही इसको इसको सेलेट करता हूं और इसको भी सेलेट करते हैं इन सब को सेलेट कर लिया हमने और सेलेट करके कॉपी कमान लिया इस पॉयंट से in इस बीन् marry릴 अब साइज यह हो इस बीडोह का साइज जिफरेंट है क्या हो इस पिए इस सचा किफ्रेंडू का साइज को इदर लगा देते हैं पर ऐसा नहीं सकता क्योंकि इसका साइज तो इसको दूसरे ट्रिक से बनाते हैं इसको आपसेट किया ठीक है अंदर क्यों टू इंचेस और इसके बाद जरूरी नहीं कि आपको हरे डियान वैसे बनाना है यहां से त्री इंच से आईए और यहां पाई यह त्री इंच प्री इंच यह उपर क्यों जाए आन इंच्स जितरों है और यह सकते हैं अगर यह दू पार्ट में यहां से सिलेट करिए और स्छिट करके हां पर लगा दिजिए इसको इस्ट में स्छेट करके ओफैड़ और यहां पर एक फिट और यहां पर भी एक फिट इसको सेलेट किया इस तरह हम लोग यहां पर विंडू लगा सकते हैं same thing with door also like door can do like two inches ऐसे कर दिया हमने डूर तो हमारा अंदर क्यों रागा ठीक है और आने के बाद अगर आपका door plane है तो no issue अगर plane नहीं है तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं यहां पर क्लिक करिए और ग्लास पर क्लिक करने के बाद जैसे हैज कमांड उपेन होती है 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 थोड़ी भारी कमांड होती है तो आपको थोड़ा से वेट करना पड़ेगा है यहां पर जाके पले मैं इसको भरत देता हूं क्योंकि यह जो है ऐसे यहां पर रेलिंग एक्चुली लगाएंगे बट अभी रेलिंग में नहीं पर आ यहां से डीलेंग दूंगा यहांसे शोड़िखे जीन गड़ा दूंग तो उसको मैं यहाँ पर कर सकते हैं और यह कि यह कैसा दिख रहा है यहां पर जाएगाे हैं कि कुछ ड्री शीरा इससा उनने को लिप यह इंद को बादने के यहां पर है जिस कलर में पेंट कलर का पेंट हुआ है तो सीधे फिर से हैच पर यह और एक सिंगल कलर जिसको सॉलिड बोलते है कि ने लिए यहां पर और यह बोला है कि बॉंट्री डिट नोट डिटर्मेंट मतलब कि यह कहीं पर कहीं क्लोज नहीं है तो अगर ऐसा कभी आपको दिखाता है क्योंकि आपने भी किया होगा तो आपको ऐसा आया होगा तो आपको क्या करना चाहिए बी-ओ यह बी-ओ कमांड बॉंट्री कमांड होती है बी यह लेना है और इंटर करना है पीक औबजेक्ट कर रहा है कि आपको बॉंट्री क्लोज नहीं है मतलब तब आपको इस केस में सिर्फ इसको अभी आप्सन आपके पास यह है यह और ये हैं और इन सबको लेके यहां पे J Inter जोइन कर दिजूए हाँ अब जोईन हो चुका है और अब इसके जाए और है लेकर लेकर लग यहां पर आच इस तरह से हम लोग इस पर हैचिंग कर सकते हैं अब इसके बाद अगर तुमको और ज्यादा इस पर काम करना है तो आप और कर सकते हो कि यहां पर कोई डिजाइन देना है कोई color देना है दोर देना है जिसे मिन बूला कि डॉर में मुझे यहां पर हैच पर जाओ और मुझे आप से gradient लगाना है gradient लिया ओ ग्रेडियंट का माल लीजे कर देजिए फिर चाहिएगा है पर ने तो वही कलर पदल लेगा कि ग्रेडियन इस तरह का कला लिया और हमने अगर यहां फिल करना है यहां करना है यहां करना है तो इस तरह से हम लोग इस Elevation बना सकते हैं अभी और भी Decorations कर सकते हैं हम लोग कैसा Decorations कर सकते हैं अभी यहां पे कोई pattern लगा दें आपको pattern design बना दें अगर इंजीनर बना चाहरे हो तो इतना Elevation आपके लिए काफी है और भी आप कर सकते हो अगर कैसा लगा आपको वीडियो एक क्वेरी आपको उसमें बताएगा इसलिए मैं इसमें सेक्षन नहीं प्रिफर करूंगा नेक्स बीडियो में बताऊंगा नेक्स सेक्षन में आपके साथ बहुत रही चीज है बिद पैरामेटर जैसे आपको डॉर विंडो और बता है with parameter वैसे ही section बताने हो ला हूँ तो उसके लिए next video आप देखेगा इस video में इतना ही और video कैसा लगा नी चिप करी अपनी डालिए कि आपको next कि आप से पूछना है कोई प्लान आपके पास से जिसका elevation आप नहीं बना पा रहे हो उसको मुझे भेजना मैं definitely उस पर एक video बना दूखा थेंक्यू सो मच पर वासिंग देश वीडियो होप यू लाइक दिस गाइस